नमस्कार, JAN TV उत्तराखंड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रभात। बुलेटिन में सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। केदार घाटी में रेस्क्यू पूरा, आज से धाम की यात्रा हेली सेवा से शुरू। टिकट में 25% की छूट, पैदल मार्ग मरम्मत का काम जारी। पहाड़ों में बदला मौसम का मिजाज, झमाझम बारिश का दौर, उफान पर नदी नाले, ऊंची चोटियों पर हल्की बर्फबारी, ठंड ने दी दस्तक। बद्रीनाथ हाईवे पर पहाड़ी से गिरा बोल्डर, चपेट में आया वाहन, भागकर बचाई लोगों ने जान। रुड़की में टायरों से भरा ट्रक पलटा। सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया का मामला, हाईकोर्ट ने दिया अनापत्ति प्रमाण पत्र जारी करने के निर्देश, सरकार से 6 हफ्ते में मांगा जवाब। और नैनीताल में नकली नोट का बढ़ता कारोबार, जॉली इंडियन और दुबई की संदिग्ध करेंसी दिरहम चलाते 4 युवक गिरफ्तार, पुलिस ने व्यापारियों की सजगता से की कार्रवाई। केदारनाथ धाम के लिए आज फिर से हेली सेवा शुरू हो गई है। सरकार हेली सर्विस के जरिए केदारनाथ धाम जाने वाले यात्रियों को टिकट में 25% की छूट देगी। इसके अलावा केदारनाथ धाम के पैदल मार्ग को दुरुस्त करने के लिए युद्ध स्तर पर काम किया जा रहा है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने खुद रुद्रप्रयाग के प्रभावित क्षेत्र का दौरा कर शासन के वरिष्ठ अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों के साथ बैठक कर जरूरी दिशा निर्देश दिए। आपदा सचिव ने कहा कि केदारनाथ यात्रा मार्ग पर रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो चुका है। एसडीआरएफ, एनडीआरएफ और सेना ने रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा कर लिया है।
हम अभी भी हम लोग लगातार कह रहे हैं कि अगर कहीं कोई मिसिंग है तो बताओ। तो जहाँ जहाँ लोग बताए हैं वहाँ वहाँ देखा गया है, कोई बॉडी नहीं मिली। और जो टेलीफोन आए हैं लोगों के कि हमारे घर के लोग मिसिंग हैं, उसका कारण ये रहा कि उस दिन जब आपदा आई, 2 दिन तक गौरीकुंड पे केदारनाथ जी में यात्रा में थोड़ा व्यवधान जब हुआ तो टेलीफोन वहाँ कनेक्शन भी ठप पड़ गए थे, तो उस चक्कर में लोगों का संपर्क नहीं हो पाया। इससे पैनिक की स्थिति हुई और लोगों ने कहा कि गायब हो गए या नहीं मिल रहे हैं, ट्रेस नहीं हो रहे हैं। एक एक टेलीफोन जो कंप्लेंट आई थी सबको टेलीफोन किया गया, अधिकांश लोगों से संपर्क हो गया है। अब गायब होने वाली जैसी कोई बात नहीं है।
जोशीमठ से खबर है, यहां पर पहाड़ों में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बदल चुका है। मंगलवार देर शाम से पहाड़ों में झमाझम बारिश हो रही है और इसके चलते इस वक्त नदी नाले भी उफान पर आ चुके हैं। लगातार बारिश होने के चलते लोगों के जनजीवन पर काफी असर पड़ा है। तो वहीं बात करें मौसम विज्ञान केंद्र की, तो मौसम विज्ञान केंद्र की भविष्यवाणी उत्तराखंड में सही साबित हो रही है। पिछले 24 घंटे से ज्यादा का समय बीत चुका है। लगातार जिले के ग्रामीण इलाकों में तेज रफ्तार बारिश देखने को मिल रही है और इसके चलते ग्रामीण इलाकों के लोग अपने घरों में दुबकने के लिए मजबूर हो चले हैं। बड़ी बात तो ये भी है कि कई ऊंची चोटियों में इस वक्त हल्की बर्फबारी भी देखने को मिल रही है और इस कारण ग्रामीण इलाकों में थोड़ी बहुत ठंड ने भी दस्तक देना शुरू कर दिया है।
पहाड़ों में एक बार फिर से मानसून की बरसात शुरू हो चुकी है। आपको बता दें कि देर शाम से पहाड़ों में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। ग्रामीण इलाकों में झमाझम बारिश हो रही है, जिसके चलते जो यहाँ का जनजीवन है वो जनजीवन काफी अस्त व्यस्त हो चला है। आपको बता दें कि कई ऊंची चोटियां इस वक्त ऐसे हैं जहां पर हल्की बर्फबारी भी देखने को मिल रही है, जिसके चलते ग्रामीण इलाकों में इस वक्त काफी ठंड ने दस्तक देना शुरू कर दिया है। लोग अपने घरों में दुबकने के लिए मजबूर भी हो चले हैं। तो वहीं बात करें मौसम विभाग की, तो मौसम विभाग की भविष्यवाणी उत्तराखंड में सही साबित हो रही है। कैमरामैन साथी आदित्य भंडारी के साथ नवीन सिंह जोशी।
हल्द्वानी रामनगर मार्ग चकलुवा के पास पुलिया टूटने की वजह से पिछले कई दिन से स्टेट हाईवे बाधित है और इसे एक अन्य मार्ग से लोगों को हल्द्वानी रामनगर आना जाना पड़ रहा है। वहीं कुमाऊं कमिश्नर दीपक रावत ने 10 दिन में मार्ग बनाने को लेकर पीडब्ल्यूडी को निर्देश दिए हैं। बीते दिनों के बाद भारी बारिश की वजह से नाले आने के चलते तीसरी बार पुल के आसपास का हिस्सा बह गया था और इससे आवाजाही पूरी तरह बंद हो गई। फिलहाल अन्य वैकल्पिक रास्तों से हल्द्वानी से रामनगर के लिए ट्रैफिक डायवर्ट किया गया है।
से हमने कहा है कि इसको 10 दिन के अंदर इस काम को करें और रात में भी इस पे काम किया जाए, क्योंकि इसमें पब्लिक को परेशानी हो रही है और उन्हें कुछ ऐसे इलाके से गुजरना पड़ रहा है जहाँ पे थोड़ा जंगल का भी इलाका है। ये स्थिति ठीक नहीं है।
बीडीसी की बैठक में पहुंचे जिलाधिकारी धीराज सिंह गर्ब्याल ने अधिकारियों से कहा कि किसी भी काम में लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जनता की शिकायतों को अधिकारी गंभीरता से लें और उनका समाधान करें। बीडीसी की बैठक में सबसे ज्यादा शिकायतें जल जीवन मिशन से जुड़ी आई हैं। जिलाधिकारी गर्ब्याल द्वारा पेयजल और जल संस्थान के अधिकारियों को समस्याओं को गंभीरता से लेते हुए जल्द समाधान के निर्देश दिए गए। ग्राम प्रधानों और बीडीसी सदस्यों की समस्याओं को गंभीरता से लेते हुए जिलाधिकारी ने कहा कि बीडीसी बैठक में सबसे ज्यादा शिकायतें पेयजल विभाग और जल संस्थान से आई हैं। जिलाधिकारी द्वारा सभी के समाधान के लिए पेयजल विभाग के अधिकारियों को मौके पर पहुंचकर समस्या का समाधान करने के सख्त निर्देश दिए गए हैं।
बद्रीनाथ हाईवे के गौचर कमेड़ा के पास बड़ा हादसा हो गया। यहां पर एक वाहन पहाड़ी से गिरे बोल्डर की चपेट में आ गया। वाहन में सवार लोगों ने भागकर अपनी जान बचाई। रुड़की से खबर है। दरअसल कल किसान यूनियन तोमर के कार्यकर्ताओं द्वारा एआरटीओ कार्यालय पर जमकर तोड़फोड़ की गई थी, जिसके बाद एआरटीओ द्वारा दी गई तहरीर के आधार पर 14 नामजद सहित कई दर्जन किसान नेताओं के खिलाफ रुड़की कोतवाली में मुकदमा दर्ज किया गया था। जब पुलिस ने 5 किसानों को गिरफ्तार कर लिया तो उन किसानों की गिरफ्तारी के बाद कई किसानों ने कोतवाली रुड़की में हंगामा काटा। एसपी चंपावत अजय गणपति के निर्देश पर पिछले दिनों जनपद के विभिन्न थाना क्षेत्र में कई लोगों द्वारा अपने मोबाइल फोन गुम होने संबंधी सूचना दी गई थी। सूचनाओं के आधार पर मोबाइल रिकवरी सेल चंपावत द्वारा जांच की गई तो मोबाइल फोनों का जनपद की भिन्न भिन्न जगहों पर ऑन होना पाया गया। सभी मोबाइल फोन की सूचना मोबाइल रिकवरी सेल द्वारा विभिन्न थाना पुलिस को दी गई। इस पर त्वरित कार्यवाही करते हुए थाना पुलिस टीमों द्वारा तत्काल कार्रवाई की गई और 58 मोबाइल बरामद किए गए। एसपी चंपावत अजय गणपति द्वारा पुलिस कार्यालय चंपावत में मौजूद 10 मोबाइल स्वामियों को मोबाइल उनके सुपुर्द किए गए और अन्य क्षेत्र के मोबाइल स्वामियों को थाना स्तर के माध्यम से मोबाइल सुपुर्द किए गए हैं।
मैं मोहन चंद्र पांडे, मैं रोसाल डनगांव का मूल निवासी हूँ। तो मेरा फ़ोन जो है लोहाघाट में खो गया था, जिसकी सूचना मैंने लोहाघाट थाने में एफआईआर दर्ज करा कर दी थी और आज मुझे जो है चंपावत पुलिस के द्वारा फ़ोन सही सलामत मुझे सौंप दिया गया है। इसके लिए मैं चंपावत पुलिस का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ।
हल्द्वानी में कुमाऊं कमिश्नर दीपक रावत ने 3 पानी से लेकर मोटा हल्दू तक एनएच की सड़कों का विभागीय अधिकारियों के साथ निरीक्षण किया। सबसे पहले कमिश्नर दीपक रावत 3 पानी के पास एनएच के ओवर ब्रिज की तरफ गए। यहां पर बरसात के दिनों में लगातार लोगों के घरों में जलभराव की स्थिति हो रही है। इसके चलते लोग काफी परेशान हैं। कमिश्नर के निरीक्षण के दौरान लालकुआ विधायक मोहन सिंह बिष्ट भी मौजूद रहे, जिनके द्वारा जलभराव की समस्या से कुमाऊं कमिश्नर को अवगत करवाया गया। कमिश्नर दीपक रावत ने कहा कि जिन जगहों पर जलभराव की स्थिति हो रही है वहां पर ड्रेनेज सिस्टम बनाए जाएंगे। इसको लेकर सिंचाई विभाग के अधिकारियों को भी निर्देश दिए गए हैं।
इंस्पेक्शन किया, माननीय विधायक जी ने भी कुछ क्षेत्र यहाँ पे दिखाए हैं और काफ़ी दिनों से दिखवाना चाह रहे थे। तो एक तो जो आरओबी बन रहा है एनएच का, उसमें ये इशू है कि आरओबी बनने से अब क्योंकि बहुत सारा पानी एक जगह पे आ रहा है, जिससे लोगों ने बताया कि वो जल की निकासी नहीं हो पा रही। तो उसमें 2-3 स्ट्रैटेजी पे हम काम कर रहे हैं। एक तो जल निगम से हम कहेंगे कि वहाँ पे जहाँ जहाँ सम्प्स बनाने की अगर अवेलेबिलिटी है, अब सम्प बनाने की पॉसिबिलिटी यहाँ पे है, तो वहाँ पे सम्प्स बना के इस पानी को हम निकाल दें। दूसरा हम ये देखेंगे कि उस पानी को जो जमा हो रहा है दूर कहीं निकाला जा सकता है नहीं, इसके लिए एक सर्वे हम इरिगेशन से करवा देंगे और यहाँ पे एक छोटा सा ड्रेनेज प्लान भी बना देंगे कि इवेंचुअली ये पानी कहीं पे निकले। कुछ मसले इस बात के थे कि पूर्व में जो एनएच ने लैंड एक्वायर करी है, उसमें जहाँ पे एक्वायर हुआ था, इनका कहना है एनएच का कि वहाँ पे निर्माण कुछ हो गए हैं और कुछ लोगों को स्ट्रक्चर का मुआवजा नहीं मिला है, तो स्ट्रक्चर का मुआवजा आपको मिल जाएगा। एनएच की जहाँ तक लैंड है सुरक्षा के अनुसार उनको दे दी जाएगी।
हाईकोर्ट ने सरकारी स्कूलों के सहायक अध्यापकों को अनापत्ति प्रमाण पत्र जारी करने के निर्देश दिए हैं ताकि वो राज्य के विभिन्न जिलों में सहायक अध्यापक के पद के लिए आवेदन कर सकें। हाईकोर्ट के इस फैसले से राज्य के विभिन्न जिलों में सहायक अध्यापक के पद के लिए आवेदन करने वाले शिक्षकों को राहत मिलेगी। न्यायमूर्ति पंकज पुरोहित की एकलपीठ में हिमांशु जोशी, अरविंद कुमार सहित 60 से ज्यादा शिक्षकों की याचिका पर सुनवाई हुई। नैनीताल शहर नकली नोट चलाने के लिए आसान सेंटर बन गया है। नैनीताल में 4 युवक बाजार में जाकर नकली नोट चलाते रहे, लेकिन किसी को कोई भनक तक नहीं लगी। मलीताल बाजार के एक दुकान में जाकर इन युवकों ने खरीदारी की और वहीं से नकली 500 का नोट देकर निकल गए। जब तक दुकानदार को इसका पता चल पाता, वो माल रोड में किसी दूसरी दुकान में खरीदारी करते रहे। हालांकि दुकानदारों ने एक युवक को तो पकड़ लिया, लेकिन 3 युवक फरार हो गए। बाद में पुलिस ने उनको भी जोली कोर्ट के पास से पकड़ लिया। पुलिस ने तलाशी ली तो एक युवक के पास 500 के नकली नोटों के साथ दुबई की संदिग्ध करेंसी दिरहम मुद्रा भी मिली। पुलिस नकली नोटों को सीज कर चुकी है और पूछताछ कर रही है। इधर घटना के बाद दुकानदार डरे हुए हैं। सीओ सुमित पांडे ने बताया कि व्यापारियों की शिकायत पर युवकों को पकड़ लिया गया है।
सब सवेरे दुकान खोलने के बाद दो व्यक्ति दुकान पे आए, मेरा बेटा था दुकान पे, वहाँ पे उन्होंने अंडरगारमेंट लिया जॉकी का कुछ, तो उसमें 370 रुपये का करीब का अंडरगारमेंट था वो, तो 500 का नोट दिया उन्होंने। बच्चे ने 130 रुपये भी वापस कर दिए, वो चले गए। लेकिन मैं दुकान पे पहुँचा तो बेटे ने कुछ उसको कुछ संदेह हुआ था, तो उसने मेरे से कहा पापा वो नोट चेक कर लीजिए, एक नोट रखा है उसमें। तो मैंने चेक किया तो मुझे पूरा पूरा लगा डाउट कि ये नकली नोट है। तो मैंने तुरंत बेटे को बोला कि आप सीसीटीवी फुटेज निकालो। तो मैंने सीसीटीवी फुटेज निकाल के उसमें से वीडियो निकाली, फ़ोटो निकाली और अपने संबंधित और व्यापारियों को भेज दिया हर तरफ कि लोग सावधान रहें और लोग ना ठगे जाएं, और ध्यान भी रखें कि अगर कोई आता है तो इस तरह से पकड़ा जाए।
मलिताल में एक व्यापारी की दुकान पे कुछ लड़के आए और उनके द्वारा कुछ सामान खरीदा गया 500 रुपये का, जिसमें से 370 का सामान था, 500 का नोट उनको दिया गया, कुछ रुपए 130 रुपये वापस किए गए। तो वो ये जो लड़के हैं ये वहाँ से इनके जाने के बाद जो दुकानदार थे, दुकान मालिक थे, उनको संदेह हुआ। उनके संदेह पे उन्होंने अपने ग्रुपों में उसको चलाया कि ये चेक करो, ये नोट में कुछ संदेह हो रहा है। तो पता चला कि ये जो नोट चलाया गया था ये फर्जी नोट था। तो व्यापारियों द्वारा और फिर पुलिस को उनके द्वारा बताया गया। पुलिस ने और व्यापारियों ने मिलकर इनको एक लड़के को पकड़ा और बाकी जो लड़के थे वो फरार हो गए वहाँ से मौके से। उनको इंटरसेप्ट कर।
खबर रुड़की से है। यहां पर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत का एक और वीडियो सामने आया है। मंगलौर जाते हुए सड़क किनारे बन टिक्की के जो ठेले हैं उस पर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत पहुंचे। पूर्व मुख्यमंत्री ने आलू टिक्की बनाई और बेची भी। दुकानदार की तरह जनता को आलू टिक्की वो बेचते नजर आए। सोशल मीडिया पर इसका वीडियो भी वायरल हो रहा है। चंपावत जिले के पाटी ब्लॉक के दूरस्थ नोलिया गांव में जगत सिंह चिलवाल और हरूली देवी के मकान में बिजली का शॉर्ट सर्किट होने से भीषण आग लग गई। आग से दोनों मकान क्षतिग्रस्त हो गए। आग लगने का पता चलते ही घर के भीतर सो रहे लोग किसी तरह से जान बचाकर बाहर की तरफ भागे। ग्रामीणों को आग लगने की सूचना दी। इसके बाद बड़ी संख्या में ग्रामीण आग बुझाने पहुंचे। सभी ग्रामवासियों द्वारा आग बुझाने की कोशिश की गई, लेकिन तब तक मकानों के भीतर रखा सारा सामान आग की चपेट में आ चुका था। इसमें लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। भवन पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गए। धधकती आग की लपटों के बीच ग्रामीणों ने जान जोखिम में डालकर किसी तरह से इस आग पर काबू पाया। ग्राम प्रधान और ग्रामीणों द्वारा पीड़ितों को मुआवजा देने की मांग की गई है। एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां रुकेंगे, बने रहिए JAN TV पर। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। डोईवाला के केशवपुरी राजीव नगर बस्ती क्षेत्र में देर शाम बारिश के कारण स्ट्रीट लाइट के खंभे में करंट आ गया। करंट की चपेट में आने से गोवंश की मौत हो गई। ग्रामीणों के मुताबिक पिछले एक हफ्ते से पोल में करंट आ रहा था। नगरपालिका प्रशासन और विभाग को कई बार अवगत करवाया गया, लेकिन प्रशासन ने कोई सुध नहीं ली।
प्रशासन की लापरवाही बहुत ज़्यादा है इसमें। ये बिजली का खंभा, इसमें 7 दिन से करंट आ रहा, उस करंट से एक आज हमारे पशु की जान चली गई। अब इस प्रशासन को हम क्या कहें, ऐसी लापरवाही हर जगह होती रहती है, कभी कहीं करंट आ रहा, कभी कहीं, कोई सुनता नहीं है। ये नगर निगम वाले बहुत ज़्यादा लापरवाही कर रहे हैं डोए वाले क्षेत्र के अंदर, इन पर कार्रवाई होनी चाहिए।
ये है कि शाम का समय था और देखिए जैसे बारिश पड़ रही थी बहुत ज़्यादा, आप सबको पता ही है यहाँ बारिश पड़ रही थी, बहुत दिन से कंप्लेन करी जा रही है। ये कह रहे हैं कि हमारी तरफ के सारे लोग नगर पालिका में कंप्लेन कर चुके हैं और कंप्लेन करने के बावजूद भी नगर पालिका ने कोई कदम नहीं उठाया है यहाँ पर, जिससे कि आज बहुत दिन से करंट आ रहा है। यहाँ के जो मोहल्ले वाले हैं वो भी अपने बच्चों को मना कर रहे हैं कि यहाँ पर ना खेलिए, ठीक है। और ऐसी ही बारिश बहुत ज़्यादा थी, बिजली का खंभा था तो उसमें करंट आ रहा था बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो इधर से गाय जा रही थी, गाय उसकी चपेट में आ गई, उसकी वो वहीं पर मर गई।
के बगल में एक खंबा हैगा, उसमें एक हफ्ते से करंट आ रहा था और हमने फ़ोन भी करा, कोई सही करने नहीं आया और हम कंप्लेन लिखवाने भी गए थे, वहाँ से भी।
चारधाम यात्रा में फैली अव्यवस्था और घोड़ों की लगातार हो रही मौतों को लेकर हाईकोर्ट ने सख्ती दिखाई है। इस मामले में जिला पंचायत चमोली, उत्तरकाशी सहित अन्य को फिर से जवाब दाखिल करने का समय दिया गया है। मुख्य न्यायाधीश ऋतु बाहरी और न्यायमूर्ति राकेश थपलियाल की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई की। समाज सेवी गौरी मौलखी और अजय गौतम ने हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी। इसमें कहा था कि चारधाम यात्रा में अब तक 600 घोड़ों की मौत हो चुकी है। इस इलाके में बीमारी फैलने का खतरा बन रहा है। याचिका में कहा गया था कि जानवरों और इंसानों की सुरक्षा के साथ उनको चिकित्सा सुविधा भी दी जाए। साथ ही चारधाम यात्रा में बढ़ती भीड़ के कारण खाने और रहने की समस्या आ रही है। याचिकाओं की ओर से कोर्ट से मांग की गई कि यात्रा में कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से ही श्रद्धालुओं सहित घोड़ों और खच्चरों को भेजा जाए। चारधाम यात्रा में फैली अव्यवस्थाओं और घोड़ों की लगातार हो रही मौतों को लेकर हाईकोर्ट की ये सख्ती सामने आई है, जिसमें ये मांग की गई है कि यात्रा में कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से ही श्रद्धालुओं सहित घोड़ों और खच्चरों को भेजा जाए। इसके अलावा उनके लिए वहां पर इंतजामात किए जाएं ताकि बढ़ती मौतों को और बीमारी फैलने के खतरे को रोका जा सके।
पौड़ी में कोट ब्लॉक के गैंठी छेड़ा झरने में नहाते हुए दो युवक डूब गए। पुलिस और एसडीआरएफ की टीम ने युवकों की खोज शुरू कर दी थी। देर रात को एक युवक के शव को झरने से बरामद कर लिया गया, जबकि दूसरे युवक को निकालने में सफलता नहीं मिल पाई थी। इधर फिर से सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया। लंबे प्रयास के बाद दूसरे युवक का शव भी बरामद कर लिया गया। इन्हें पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल पौड़ी लाया गया। हादसे के बाद खड़ेत गांव में मातम पसरा हुआ है।
इसकी सूचना मुझे गांव के कुछ लोगों द्वारा शाम को 7:30 बजे मिली। जानकारी के अनुसार ये दो बच्चे कुछ ब्लॉक में अपने निजी कार्य से आए थे। उसके बाद अचानक कुछ इनका प्रोग्राम बना होगा, ये यहाँ घूमने आए और उसके बाद जब इनकी खोजबीन शाम को की गई तो 7:30 बजे पता चला कि इनकी गाड़ी यहाँ पर है और उनके कपड़े जो तालाब है उसके आसपास मिले हैं। और कल रात 1:15 बजे तक यहाँ पे SDRF द्वारा रेस्क्यू किया गया। एक बॉडी कल मिली थी और अभी स्थानीय लोगों द्वारा दूसरा शव भी बरामद कर लिया गया।
सर, हमें सूचना मिली थी ये 8:15 8:30 के लगभग सर। हम लोग तुरंत श्रीनगर में हमारा कैंप है, तो हम लोग वहाँ से आए और यहाँ पे हम टीम में यहाँ पहुँचे। फिर हमने रात में वहाँ नीचे जाके रोप की मदद से और कांटे होते हैं हम पे है उसकी मदद से और हमारे 3-4 जवानों ने लाइफ जैकेट पहन के वहाँ पे उनको काफ़ी खोजबीन के बाद हमें एक डेड बॉडी वहाँ से प्राप्त हुई। रविंदर है उसका नाम, उम्र 20 साल है उसकी। तो उसको हमने रात ही में रिकवर कर लिया था वहाँ से।
नैनीताल जिले के खूपी गांव में कई घरों में दरारें आ गई हैं। इलाके के लोग बताते हैं कि कुछ साल पहले से ही दरारें दिखाई देने लगी हैं। लोगों का कहना है कि जमीन धंसने की वजह से दरारें आई हैं। लोगों का यह भी कहना है कि इस साल तेज बारिश की वजह से दरारें पहले से ज्यादा चौड़ी हो गई हैं, जिसकी वजह से उन्हें डर लग रहा है। इसे लेकर सीएम पुष्कर सिंह धामी का कहना है कि राज्य का आपदा प्रबंधन विभाग इस मुद्दे पर विचार करेगा और इससे निपटने के लिए जरूरी सुझाव देगा। हालात को देखते हुए इलाके के लोगों ने सरकार से तुरंत कार्रवाई करने को कहा ताकि किसी बड़े नुकसान से बचा जा सके। और फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।